तो हेलो नमस्कार आद आप से स्वेकाल सलाम तो आगे है मैं एक और ब्रैंड न्यू वीडियो लगे और ये होने वाला है हम लोग का एपिसोद नमबर 17 और रैंक पुसिंग इन सीजन 26 फिलाल आप लोग मेरी रैंकिंग डेख सकते हो मैं ग्रैंड मास्टर की पुसिंग कर रहा हूं और मेरे से इन दिनों ज्यादा अच्छे से पुसिंग नहीं हो पाई क्योंकि मैं आया हुआ था अपने घर और आज के दिन जब आप ये वीडियो देख रहे हो यानि की 8 मार्च 2022 को मैं जारो अपने घर से वापस यानि की पूरा दिन मैं रहूंगा ट्रेन में तो उससे एक दिन पहले यानि की 7 मार्च को मैंने ये वीडियो रेकॉर्ड किया और उसके बाद वोईस ओवर भी उस पे अभी कर रहा हूं तो आप लोग को वीडियो देने में लेट ना हो तो मेरी इसमहनत के लिए एक लाइक तो बनता है इन साथी में वीडियो को आप लोग करहिद हो जैसा कि मीन आप सभी को बता है क्योंकि वीडियोका आप लायस्त में लाइक करने वाले बाहन है साथी में हमारे चैनले 5.7 सब्सक्राइब करा लिए ये जल्री 5.8 के भी complete कर लेंगे अगर आप लोग support करते हो तो 5.7 के कराने के लिए आपका दिल से शुक्रिया तो यह हम लोग का पहला मैच जिसमें की मैं खेल रहा हूँ डूओ में आज के इस मतलब वीडियो में मैं तीन ही gameplay डालने वालो अभी मैं मस्तवाल आपना जा रहा था तभी मेरे को एक बंदा दिखता है मूँ पे बिलकूर और तुरंट से उसको मैं MP5 X से कर देता हूँ नॉक तो इसी के साथ यह जो भाई मेरा होने वाला 7 किल यानि कि 6 किल मैंने पहले किल कर रखे और आप लोग देख सकतो इसको किल करते ही मेरे 7 किल हो चुके थे यह मैच पांच और बंदे बचे हुए और मेरे टीम मेट को अगर ना पकड़ा जाए तो बस चार ही बंदे बचे हुए तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ मस्त वाली अपनी लूट एंड उसके बाद बचा रहता है बस हमारा एक ही बंदा एंड मैं करने वाला हूँ इसको किल क्योंक मैंने लगा दिया इसी के साथ मेरे 10 किल के साथ बूया हो जाता है और 52 का मेरे को फुल प्लस दे दिया गया है तो यह हमलों का सेकेंड मैट जरू से मिस्स मत करना क्योंकि थर्ड मैट बहुत ही जादा धमाकेदार है अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हूँ मेरे सीव मे अब जिस बंदे को मैंने किल गया था उसके लूट वोक्स बगएर को मैं लूट करता हूँ और उसके बाद सामने जो किया तावर पर बंदे था भाई बीना कुछ सोसे चमझे मतलब मैं आ पर आ चुका था उसको रस करने अभी तभी मेरे को पीछे से भी पढ़ने चालू ह क्योंकि उसके पास एक बाइक भी थी और उसने मीशा करेक्टर यूज किया हुआ था अभी आसे मैं मर चुका हूँ और मेरा तीमेर आ चुका था मेरे को बचा ने लेकिन तभी भाई देख सकतो सामने हो जाता हम लोग के साथ सीन हम लोग के साथ नहीं मतलब बस इसके साथ सीन हो चुका था एन आप लोग देख सकतो मैंने इसको बोला कि भाई इसके तो जीरो किल से उसको उतना ज़रा रैंक से कुछ फारक पड़ता नी वह बस अभी एंटरटेन्मेंट के लिए खेल रहा है एंड इसलिए खेल रहा है कि ताकि भाई हम दोर अच्छे से रैंक पूरी कोसिस करूंगा अभी यहां पे एक और दू आखरी का बचा हुआ है एंड मेरे जो टीमेट है उसने भाई मेरे को यहां पर रिवाइब कर दिया रहता है अभी देख सकतो मेरे टीमेट को कर दिया जाता है दाउन अभी कुछ भी कर नहीं सकते थे क्योंकि भाई मैं उसको बचा तो सकता नहीं था यान कि मैं अगर उसके पास भी लेंट करता हूँ तो भी मेन नहीं बचा सकता क्योंकि बंदोंने तुरंड से उसको कर दिया था अभी यहां से पता नियार मेरे को आ गया था एक काम मतलब मेरे को घर में बुला लिया था तो मेरा ध्यान कई और चला गया था एंट तभी मैं जोन के बाहर आ चुका था तो कोई सीनी अभी ड्रॉप को लूटने के चकर में था क्योंकि भाई ड्रॉप ही एक आखरी सहाया था मेरा जिससे कि मैं लूट करके बंदों को मारने की कोशिश कर सकता हूं ऐसा श्योर निकी बंदों के मारी देता तो यहां से जब हमको मिल चुका था लॉंचर एंड मैंने इस बंडे को डेमेज तो कर दिया लेकिन खुँढ भी देमेज हो चुका था वहां पे टेलीफोन टाव में मैंने खुद पर M79 गिडा लिया था लेकिन कोई सीन नी जी 18 के साथ मैंने उसको कर दिया नौक यन कि उसको तो टोटेल कर दिया है खतम तो इस वाले मैच मे मेरे हो जाते है साथ किल के साथ बुया जिसमें कि मेरे को 44 का प्लस दे दिया गया तो यह हम लोग का थर्ड एन आखरी मैच जिसमें कि मैरे खेल रहा हूँ स्कॉड में एन मेरे को पड़ जाती है पीछे से अब यहां से मैं ग्लुओल लगाने की कोशित करता हूँ लेकिन मेर बंदों ने भी भाई मेरे को ग्लुओल बिल्कुर भी नहीं दी लेकिन कोई सीन नी यहां पर हमारे जो रोहिट भाई एन साथ में पवन भाई जो की मेरे पास ही थे तो वो दोनों जल्दी से मेरे को रिवाइब करने आ चुके थे अब यह वाला बंदा भाई मेरे को वाप अब यहां से रोहिट भाई भाई लेके भाग चुके थे जो मेरी गाड़ी थी जो मेरा बाईक था वो लेके भाग चुके थे तो मैं भी भाई उनसे अपना बाईक ले आता हु आपस और कोई सीन नी अभी मैं आप बहुत देर तक घूमता एंट अभी मेरे को पवन भाई दिखा रहे होते हैं ग्लीच अब लोग देख तो अगर मैं गाड़ी पर एंटर करके सीधा आ जाता तो मैं तावर के अंदर आ गया यह मैं आपको नहीं भी दिखा सकता मैं कोई भी ग्लीच या है को इस चैनल पर प्रमोट नहीं करता तो कोई भी यह करने की को इस ने मेरे चाह रहा था मतलब माना चाहूंगा क्योंकि भाई ऐसे भी मेरे को एलिमिनेट होके बैक कराना है नहीं अपना गेम वैसे भी एक ही किल हो रखे तो मेरे को भाय अंकर वाला माइनस लगने वाला था तो यहां पर ग्लू ओल दालने के चकर में मैंने लगा लिया था बोन फा यहां से आप लोग को दिखा रहा हूं क्योंकि स्कॉर्ट में की गेमस में क्या होता है मेरा बहुत जारा लेग होता है मेरा 3GB का फोन आप सभी को पते होगा तो जिसकी वज़े से मैं यहां पर नहीं कर पाता भाई मतलब रेकॉर्डिंग गेम खेलने के दोरान मैं रेकॉर पड़ी हुई थी तो उससे भी मैंने एक को यूज कर लिया क्योंकि बिल्कुल भी रिक्स नहीं लेने का कहां से कौन मार जेगा कुछ भी नहीं पता लग पाएगा अभी जल्दी से हम लोग कर लेते अपने किल को कंफर्म क्योंकि मेरे को ऐसा मैसूस हो रहा थी कि आसपास हम लोग हो जाता है अभी यहां से पवन भाई तो मर चुके थे लेकिन हम लोग कुछ कर भी नहीं सकते और दोनों ही बंदे को अपने लेजंड भाई ने कर दिया था रिवाइब तो उसका भाई कोई टेंसन अभी हमको है नहीं और सामने उपर की तरह बंदे थे वह भी मेर नहीं मिली तो जिसके वाई वह ग्लू ओल भी नहीं लगाता एं एक दम से मेरे सामने आके मतलब क्या ही कर सकता है बंदा कई भाग भी नहीं सकता क्योंकि वाइक से आपको ठोकर एक बार लगने के बाद बहुत ताइम टेक आपका भाई मतलब कंट्रोल आपके हाथ में नह बंदे को तो घ separates जोडें देखें फशलीEM को एक बंदे को तो जोन इसानक कर देता है लेकिन डूसरा बंदा जोन मेंद नोग हो जाता है तो जिसके वादी से उसका पुंठा नहीं उप्रสश नहीं अब लिए और याम जू प उसको आपना उल लग जा यह भाई यहाँ पर फाइट बहुत ताइम से हो रही थी तो यहाँ पर मैं उतर के एक बंदे को यहीं पर कर देता हूँ तुरन से नॉक एंजर दूसरा बंदा होता है वो घर के अंदर चला गया अभी मेरे पास ग्लॉओल्स पगेरा थी तो मैं अपना अच्छे से खेलने वाला हूँ अभी बातों बातों में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही बड़ी तरीकिसे मैं दो तिन जो किल है वो निकाल यह मतलब अपने जो जो जोली में डाल लिया है यहां से मैं वापस से निकलता हूँ क्योंकि मेरे आठ किल पहले से हो चुके थे लेगिन किल किसको मतलब मेरे को 10 भी किल मिल जाए 12 भी मिल जाए तो भी मेरे को कोई प्रॉब्लम है नी क्योंकि उससे मेरा केडी रेशियो ही अच्छा होगा और कुछ से भी नहीं होना है क्योंकि अभी आठ किल हो चुके थे अभी अगर मैं मरी भी जाता हूँ मेरी दिम्बूया भी ले आत 12 भी मिल जाए तो भी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है उसको मेरे लिए बहुत जड़ा सही था अभी आप लोग देख सकतो सामने जो कि एक बंदा मेरे को खिरकी से मारने की कोशिश कर रहा था है तो थोड़ा ब़र डेमेज कर भी दिया लेकिन इसके बाद मैंने उसको ग बंदे का भी किल भड़े ही आराम से लेने वाला है क्योंकि इसके पास तो होप ओफ हैं जो अपना सॉट गन होता है उसकी स्किन भी थी जो की डबल डेमेज या फिर सिंगल डेमेज का है मेरे को सॉट गन के बारे में उतना जड़ा नॉलेज है नि क्योंकि मेरे पास कोई अब यहां से हम लोग आ चुके हैं अपने मोस्ट अतरंगी वाले पार्ट में जिसमें कि मेरे को सामने दिख सकता है एक बंदा यानि कि उसको में बहुत जड़ा देमेज तो कर नहीं पाता है लेकिन ग्लोजा से उसको मारने लगता हूं लेकिन वह बंदा वहीं से वहां प अब यहां पाएंगे क्योंकि अभी हमसे कम ही बंदे बचे हुए अभी आप लोग देख सकतो हम ले हमारी स्कॉर्ड के अलावा अभी दो ही और बंदे बचे हुए तो इन दोरों का किल में से भाई मेरे को एक भी मिल जा तो भी बहुत है अगर ना मिले तो भी हम लोग कु पाइब इसमें ओपर की तरफ आता हो तब ही अपने जो लेजेंड बाय आखर में बुया कर जाती है आखर के मंदे को मार के बुया हम लोग को दिला देते हैं तो इसी किसा की वीड़ियो कैसा लगा आपको वीडियो जरूर से कमेंट बॉक्स में बता देना हैं तो जरूर आपको एसी इंट्रस्टिंग नोटिफिकेशन मिलती रहे यानि कि इंडिया रीजन में टॉप 100 में आम लोग जाने की पूरी कोशिश करेंगे तो उसके लिए चैनल को कर देना सब्सक्राइब एन अगर आपने हमारी पहले की वीडियो नहीं देखी तो जरू से देख लो योगी